हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। और भाई इंडिया ने क्या कमबैक किया, बैक टू बैक दो मैच जीता है और ये लास्ट मैच जो जीतेगा ट्रॉफी उसके नाम होगा, क्योंकि आपको पता होगा कि वेस्ट इंडीज दोनों मैच लगातार जीता था, स्टार्टिंग के फर्स्ट और सेकंड, फिर थर्ड और फोर्थ इंडिया ने जीता। अब और थर्ड और फोर्थ वाले मैच में मैंने जो बताया था कि भाई बैट्समैन ताबड़तोड़ बैटिंग करेगा, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, आप जरूर उनको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना। और कल आपने देखा होगा मेरे स्मॉल लीग टीम का कैप्टन शुभमन गिल था। तो उसी तरह आज के मैच में क्या होगा, क्या बैट्समैन सबसे ज़्यादा रन बनाएगा या बॉलर सबसे ज़्यादा पॉइंट देके जाएगा, या वेस्ट इंडीज के कौन सा ऑलराउंडर सबसे ज़्यादा पॉइंट देके जाएगा, किसको अपने फैंटेसी टीम में कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कप्तान बनाना है, और किस बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना है, और कौन सी ऐसे प्लेयर को लेना है जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है, जिसके कारण आप लोग एक बेहतरीन टीम बना के ग्रैंड लीग, स्मॉल लीग, चार मेंबर, दस मेंबर, सौ मेंबर या एक लाख दो लाख लोगों में आप फर्स्ट आ सकते हो। तो इसके लिए आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। और हाँ, टॉस अपडेट, फाइनल टीम, सारा कुछ आपको Telegram पे मिलेगा। तो हाँ, टॉस अपडेट, फाइनल टीम, सारा कुछ आपको Telegram पे मिलेगा। Telegram का लिंक आपको फर्स्ट कमेंट में दिख रहा होगा, पिन करके दे दिया हूँ फर्स्ट कमेंट बॉक्स में, जाओ जाके क्लिक करके हमारे Telegram से ज्वाइन कर लो, जहाँ पे मिलेगा आपको फाइनल टीम। जिस टीम से मैं खुद खेल के लाखों इन्वेस्टमेंट करता हूँ, जीतता हूँ, वही टीम आपको हम Telegram पे भी देते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्ज नहीं है, ठीक है। और अगर कोई पैसे मांग रहे हैं मेरे नाम पे तो वो फ्रॉड होगा, ओके, क्योंकि हम हमेशा फ्री टीम देते हैं, फुल टीम देते हैं। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये मैच खेला जाएगा तेरह अगस्त को, जैसे आप सभी को पता है संडे है और ये मैच शाम को खेला जाएगा। मज़ेदार मैच होने वाला है। वेन्यू की बात करते हैं तो ये मैच खेले खेला जाएगा फ्लोरिडा में, जो पिछला मैच जहाँ पे खेला गया था सेम आपने देखा होगा। यहाँ पे रन ठीक ठाक बनता है और यहाँ पे पेसर्स अच्छे खासे विकेट लेके चले जाते हैं, मतलब फास्ट बॉलर। तो आपके टीम में फास्ट बॉलर साथ में बैट्समैन, आप यहाँ पे देखो बैटिंग फर्स्ट करने वाला यहाँ पे ज़्यादा जीता है, लेकिन कल इंडिया के साथ मैच था तो सेकंड बैटिंग करने वाला जीता था, बट यहाँ पे रन दबा के बनता है। अब यहाँ पे अगर आप लास्ट मैच का देखोगे तो जिसमें साई होप एक बेहतरीन पारी खेला था, इधर से ब्रैंडन किंग और हेटमायर, और इधर से जायसवाल और शुभमन गिल ने ताबड़तोड़ बैटिंग किया था और विकेट अर्शदीप सिंह ने लिया था तीन विकेट, कुलदीप यादव ने दो विकेट, इधर से सैफर्ट ने एक विकेट लिया था। और यहाँ पे स्पिनर वर्सेस अगर पेसर्स की बात करते हैं फ्लोरिडा के ग्राउंड में, तो सबसे ज़्यादा जो विकेट लेते हैं वो अगर आप देखोगे पेसर्स लेते हैं, बट स्पिनर भी गेम में रहता है, बट यहाँ पे रन ठीक ठाक बनता है। आप देखो यहाँ पे भी 178 है, यहाँ पे 191 है, यहाँ पे 188 है, यहाँ पे 167 है, तो रन यहाँ पे दबा के बना है। अब इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज का जो प्लेइंग इलेवन होगा, मुझे नहीं लगा कि इंडिया कोई बदलाव लेके आएगा, क्योंकि देखो ऑलरेडी इतने अच्छे मार्जिन से दो मैच जीत चुका है, तो ये लास्ट वाला है फाइनल, इसमें ज़्यादा छेड़खानी करने की कोशिश नहीं करेगा। अगर कोई चेंजेस होगा तो आप हमारे Telegram ज्वाइन कर लो, पहले कमेंट में Telegram का लिंक है, जहां पे आपको फाइनल अपडेट भी देते रहूंगा और टीम भी दे दूंगा, ठीक है। अब वेस्ट इंडीज़ की तरफ से हो सकता है कि एक दो चेंजेस देखने को मिल सकता है बैट्समैन में, अब देखते हैं, क्योंकि काइल मेयर्स को कितने बार मौका मिला, इसने ज़्यादा कुछ अभी तक प्रभाव नहीं दिखा पाया है चार मैच में। तो देखते हैं इसके जगह रोस्टन चेस खेल सकते हैं, नहीं भी खेल सकते, कुछ कह नहीं सकते हैं। खेलेगा तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इंडिया के अगेंस्ट में बॉलिंग भी अच्छा करता है रोस्टन चेस। अब हम बात करते हैं स्टैट्स के बारे में। तो सबसे पहले इंडिया का जो प्लेयर है, जैसे मैंने पिछले मैच में बोला था कि भाई इंडिया का बैट्समैन चलने वाला है, और आपने देखा होगा मैंने अपने टेलीग्राम पे जो फुल टीम दिया था उसमें शुभमन गिल को कैप्टन बनाया था। आज भी शुभमन गिल का बल्ला चलेगा, सतहत्तर रन का लास्ट पारी खेला था। देखो इस वेन्यू पे सतहत्तर का एवरेज भी है, अच्छा रिकॉर्ड है। यशस्वी जायसवाल भी बेहतरीन पारी खेला था, चौरासी रन का पारी था। तो आज मेरे स्मॉल लीग टीम में शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल, बट आज मैं वाइस कप्तान सूर्यकुमार यादव को बना सकता हूँ। पिछले मैच में भले इसका बैटिंग नहीं आया था, पर सूर्यकुमार यादव का बल्ला चलेगा। लास्ट मैच में तिरासी रन का पारी खेला था। तो भाई ये प्लेयर आप जीएल में इसको कैप्टन भी बना के जा सकते हो, बहुत ही बेहतरीन है। तिलक वर्मा की बात करते हैं तो सात रन, तिलक वर्मा उसके पहले 49 रन का पारी खेला था, बहुत ही शानदार ज़बरदस्त। तो आज मतलब इंडिया का जो बैट्समैन है वो फॉर्म में आ चुका है। तो हमारे टीम में फिलहाल ये तीनों रहेंगे, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल और सूर्यकुमार यादव। अब इधर बात करते हैं संजू सैमसन को, मैं तो एक भी मैच में नहीं रख रहा हूँ, आपको पता है बैटिंग बहुत नीचे है। अक्षर पटेल को बॉलिंग मिल सकता है फिर से, अगर आप बॉलिंग के दम पे रखना चाहते हो रख सकते हो, वैसे मैं नहीं नहीं रख रहा हूँ क्योंकि अगर आप देखोगे तीन मैच में छः विकेट लिया, रिकॉर्ड अच्छा है, बट हर मैच में एक एक विकेट लेके जा रहे हैं, तो एवरेज परफॉर्मेंस दे रहे हैं। हार्दिक पांड्या की बात करते हैं, लास्ट मैच अगर देखा होगा तो इसने कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं किया था, ठीक है ना, बैटिंग आया ना विकेट लिया। बट हार्दिक पांड्या को आज आप अपने टीम में रखना, बॉलिंग कर सकते हैं, क्योंकि पिछले मैच में एक ओवर बॉलिंग किया, चौदह रन पिटवा दिया था, तो इसको विकेट भी नहीं मिला और पूरे ओवर ये बॉलिंग भी नहीं कर पाया। वो तो हार्दिक पांड्या को रखना चाहते हो रख सकते हो, ठीक है, मैं बता दूँ, या वरना मैं बताऊंगा हार्दिक पांड्या की जगह आप किसको रखना है। कुलदीप यादव इंपॉर्टेंट है, हर मैच में विकेट लेके जा रहे हैं, दो विकेट तीन विकेट, क्योंकि दो मैच में पाँच विकेट ले चुका है इस वेन्यू पे और आठ मैच में सत्रह विकेट, तो स्मॉल लीग के लिए तो बनता है। तो ये चार जो प्लेयर है, चार प्लेयर में से हम अभी फिलहाल कुलदीप यादव को के साथ जा, जा रहे हैं। हार्दिक पांड्या को देखते हैं, ऑप्शन के तौर पर रखेंगे। अर्शदीप सिंह इंपॉर्टेंट क्योंकि डेथ में बॉलिंग करता है और लास्ट में देखा होगा डेथ में भी ये विकेट लेके गए, ठीक है, एक मैच में तीन विकेट, नौ मैच में तेरह विकेट लिया वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट में, तो स्मॉल लीग के लिए ये भी बनता है। टीम में चहल तो भाई इंपॉर्टेंट है, एक मैच में एक विकेट, नौ मैच में ग्यारह विकेट, और मुकेश कुमार हर मैच में विकेट लेके जा रहे हैं, एक एक विकेट। तो वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट में चार मैच खेला, सिर्फ दो विकेट लिया। तो हमारे टीम में अर्शदीप सिंह रहेंगे स्मॉल लीग में और चहल रहेगा स्मॉल लीग में। तो मतलब हमारे तीन उधर बैट्समैन हो गया, दो इधर, तीन दो पाँच हो गया और एक हमारा ऑलराउंडर हो गया, ठीक है। ऑलराउंडर में हम रख रहे हैं, ऑलराउंडर बॉलर ही लिख लो कुलदीप यादव। अब हार्दिक पांड्या थोड़ा सा डाउटफुल हो रहा है यहाँ पे, ये इनमें से कोई अगर खेलता तो इनका मैं स्टैट्स आपको टेलीग्राम पे दूंगा, फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन हो जाना। वैसे उमरान मलिक का रिकॉर्ड की बात करते हैं तो आठ मैच में ग्यारह विकेट, रिकॉर्ड इधर इसमें इधर खेला नहीं है। अवेश खान की बात करते हैं, वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट में पाँच मैच में तीन विकेट लिया है और ईशान किशन ठीक ठाक पारी खेल रहा था, आपने देखा होगा स्टार्टिंग में दो मैच बहुत बढ़िया खेला था। बिश्नोई की बात करते हैं, इसको एक मैच मौका मिला, कुछ किया नहीं।
अब वेस्ट इंडीज के प्लेयर की बात करते हैं, ब्रैंडन किंग। आज के मैच में इसका बल्ला चलेगा ब्रैंडन किंग, आप स्मॉल लीग टीम में रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि लास्ट मैच भी अठारह रन का पारी खेला, उसके पहले बयालीस रन का। साई होप बेहतरीन, लास्ट में पैंतालीस रन का पारी खेला, ये खेलेगा, आप इसको स्मॉल लीग टीम में ट्राई रख लेना। काइल मेयर्स की बात करते हैं, सत्रह रन, पच्चीस रन, पंद्रह रन, बस ऐसे ही, कोई इंप्रेसिव पारी नहीं खेल पा रहा है काइल मेयर्स। और मैं इसको वैसे फ़िलहाल हर टीम में रखता हूँ, तो आज भी मैं इसको स्मॉल लीग टीम में रख सकता हूँ, बट बॉलिंग नहीं कर रहा। निकोलस पूरन इंपॉर्टेंट है, भले दो मैच में नहीं किया है, आज चलेगा। तो आज यहाँ से आप दो प्लेयर को रखो, साई होप और निकोलस पूरन, ये दो प्लेयर, ठीक है। अब इधर बात करते हैं, हेटमायर हो गया, रोवमैन पॉवेल हो गया, जेसन होल्डर और मैकॉय। ऑफकोर्स इनमें से मैं होल्डर को ही रखूँगा। हेटमायर भले पिछले मैच में इकसठ रन का पारी खेला था, बहुत ही कम बॉल पे बहुत ही गजब हिटिंग किया था, लगभग चालीस, तीस या पैंतीस या चालीस बॉल पे इकसठ रन का पारी खेल गया था। बट रिकॉर्ड की बात करते हैं, पाँच मैच में एक सौ बयालीस, यहाँ पे चौंतीस का एवरेज है और बत्तीस का एवरेज है इंडिया के अगेंस्ट में, तो मैंने फिलहाल नहीं रखा है। रोवमैन पॉवेल की बात करते हैं, तो आज जीएल में रोवमैन पॉवेल को ट्राई करना आज, क्योंकि ये आपको पचास से प्लस पॉइंट देने वाला है, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे सात मैच में एक सौ अंठावन रन बनाया, अट्ठाईस का एवरेज है, इंडिया के अगेंस्ट में छब्बीस का एवरेज है। फिर बात करते हैं होल्डर, दो मैच में एक विकेट लिया है, तेरह मैच में नौ विकेट लिया है। ये भले दो मैच से फ्लॉप जा रहा है, लेकिन होल्डर को तो मैं नहीं ड्रॉप करूँगा, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा प्लेयर है, राइट आर्म मीडियम फास्ट बॉलर है। मैकॉय की बात करते हैं तो अभी दो मैचों से फ्लॉप है, उसके पहले विकेट लेके जा रहा था, left arm medium fast bowler है। अब यहाँ पे बात अकला हुसैन है, दस मैच में छः विकेट लिया है। ओडेन स्मिथ है, लास्ट मैच पंद्रह रन का पारी खेला था। और रमारियो सेफर्ट है, जो कि लास्ट मैच एक विकेट लिया था, और रमारियो सेफर्ट बैटिंग भी कर लेता है, सात मैच में पाँच विकेट लिया इंडिया के अगेंस्ट में, तो हमारी टीम में रमारियो सेफर्ट रहेगा, बाकी और कोई नहीं रहेगा। इधर से ओ थॉमस है, जेसन चार्ल्स है, रोस्टन चेस है। रोस्टन चेस का खेलने का चांस मेरे को लग रहा है आज हाई, चार मैच में छः विकेट लिया इंडिया के अगेंस्ट में, रन भी अच्छे खासे बनाए हैं। अलजारी जोसेफ की बात करते हैं, एक मैच में दो विकेट लिया है, सात मैच में आठ विकेट लिया है। जोसेफ का रिकॉर्ड अच्छा है, पता नहीं इसको क्यों नहीं खिला रहा, अगर ये खेलता तो सेफर्ट की जगह हम जोसेफ के साथ चले जाएंगे। प्लेयर बैटल, अगर आप ग्रैंडली खेलते हो तो प्लेयर बैटल सुन लो। ईशान किशन को रोस्टन चेस ने आउट किया है, हार्दिक पांड्या को होल्डर ने, निकोलस पूरन को कुलदीप यादव ने चार बार आउट किया, रोवमैन पॉवेल को अर्शदीप सिंह ने तीन बार और तीन तीन बार बिश्नोई ने, हेटमायर को चहल ने तीन बार आउट किया, ब्रैंडन किंग को आवेश खान ने दो बार और काइल मेयर्स को चहल ने तीन बार आउट किया। चलिए अब हम लोग फैंटेसी टीम क्रिएट कर लेते हैं। देखो आपने देखा होगा चार और चार और सात का मैंने एक कॉम्बिनेशन बनाया, बट ये मैं पाँच और छः का भी बना सकता हूँ, क्योंकि हार्दिक पांड्या पे मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है। इसके जगह मुझे ऐसा लग रहा है कि रोस्टन चेस खेले, ठीक है, या तो ब्रैंडन किंग या कोई हम बैट्समैन भी ले सकते हैं, अलजारी जोसेफ को भी ले सकते हैं, तो वो बेटर मुझे लग रहा है कि बेटर ऑप्शन रहेगा, ठीक है, या तो तिलक वर्मा। तो देखते हैं, अगर इंडिया पहले बैटिंग करता तो हो सकता है मैं हार्दिक पांड्या की जगह तिलक वर्मा को भी ले सकता हूँ। बाकी ये फिलहाल टीम सही है। शुभमन गिल कैप्टन है, वाइस कैप्टन यशस्वी जायसवाल है, सूर्य कुमार यादव है। आप सूर्य कुमार यादव को सीवीसी बना सकते हो, आज इसका बल्ला चलेगा, जीएल में जरूर इसको कैप्टन बनाना। और यहाँ इधर से साई होप, निकोलस पूरन दोनों मैन बॉलर बैट्समैन, इधर से होल्डर, इधर से सेफर्ट। सेफर्ट के जगह अगर अल्जारी जोसेफ आता है तो हम उनको ट्राई कर लेंगे। बाकी देखो अगर इनमें कोई चेंजेस हुआ तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। फर्स्ट कमेंट में टेलीग्राम का लिंक है, क्लिक करके अभी ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पे आपको फाइनल टीम मिलेगा, टॉस अपडेट मिलेगा, और जिस टीम से मैं खुद खेलूंगा, खुद लाखों इन्वेस्टमेंट करूंगा, वही टीम आपको टेलीग्राम पे भी दूंगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ एक लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब अभी कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आगे भी वीडियो आपके पास आते रहेगा और वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलते रहेगा, क्योंकि आगे हम गिव भी लाने वाले हैं, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
इस गेम में वित्तीय जोखिम की संभावना शामिल है और इसकी लत लग सकती है। कृपया ज़िम्मेदारी से और अपने जोखिम पर खेलें।